जय हिंद दोस्तों, welcome to Dhruv D education channel. और आज चैप्टर शुरू करेंगे ट्वेल्व, जिसमें हम पढ़ेंगे जो स्वराजी थे, समाजवादी विचारक थे और जो नवीन शक्तियों का उदय हुआ है धीरे धीरे, उन सब के बारे में हम पढ़ेंगे। और इन नोट्स को पढ़ाने का पर्पज़ यही है, ये क्यों इम्पोर्टेंट है आपके लिए, ये आप जान लो पहले, क्योंकि खाली फैक्ट फैक्ट रट के आपका काम नहीं चलेगा, क्योंकि कंसेप्चुअल जीके भी तैयार होनी चाहिए। पीसीएस में भी अगर आप एग्ज़ाम का आप पैटर्न देखेंगे तो factual gk के साथ साथ कंसेप्चुअल जीके भी आपकी तैयार होनी चाहिए, है ना। और ये जो नोट्स हैं इनमें आपका कंसेप्ट भी क्लियर होगा और आपके फैक्ट भी क्लियर होंगे, इसलिए इन्हें इनको पढ़ना बहुत ज़रूरी है। एग्ज़ाम में अगर एग्ज़ाम में आपको अगर इस साल आप एग्ज़ाम दे रहे हैं तो प्लीज़ इन नोट्स को ज़रूर सुन लें, इससे आपका कंसेप्ट भी क्लियर होगा और आपकी factual gk भी factual gk भी आपके पॉइंट जो होंगे इम्पोर्टेंट वे भी आपके क्लियर हो जाएंगे इसके अंदर। ठीक है, इम्पोर्टेंट है तभी आपको यहाँ पे हम बता रहे हैं। चलिए तो शुरू कर लेते हैं आज का चैप्टर, समाजवादी और पर तथा परिवर्तन विरोधी। <clears throat> ये सारे ही सब्जेक्ट के नोट्स हैं ये, फटाफट हम आपको सारे सब्जेक्ट के नोट्स रिवीजन करा देंगे। स्वराजवादी तथा परिवर्तन विरोधी, कांग्रेस, खिलाफत, स्वराज पार्टी, इन सब का उदय हुआ। महात्मा गांधी द्वारा अचानक असहयोग आंदोलन को स्थगित करने से कांग्रेस का एक वर्ग निराश हो गया था। अब देखो, जो जिसने इससे पहले वाली क्लास पढ़ी होंगी तो वो यहाँ इनको रिलेटेड कर रहा होगा कि कौन ये चैप्टर चल रहा है, अब इस चैप्टर में क्या बात हो रही है। तो इसलिए अगर आपने पहले वाली क्लास नहीं देखी है तो पहले उन क्लास को सुन लेना, उसके बाद ये वाली क्लास सुनना, ठीक है। और कांग्रेस के भावी कार्यक्रमों के विषय में नेताओं में मतभेद हो गए थे। सी आर दास और मोतीलाल नेहरू ने 1923 में स्वराज पार्टी की स्थापना करी थी, जो कांग्रेस का परिवर्तनवादी दल कहा गया था। ठीक है, ध्यान रखेंगे स्वराज पार्टी की स्थापना किसने करी थी और कब करी थी, ये फैक्ट है। गांधी जी की गिरफ्तारी के बाद राष्ट्रवादी खेमों के बीच विघटन, अव्यवस्था और उनका अवमूल्यन हो गया था। स्वराजवादी परिवर्तनवादी <clears throat> बोलते हैं इनको। सी आर दास, मोतीलाल नेहरू और अमजद खान का नेतृत्व चाहता था कि विधायी परिषदों के बहिष्कार को समाप्त कर दें, ताकि राष्ट्रवादियों को इसके भीतर प्रवेश करने और इसे अपने लाभ के लिए उपयोग करने में सक्षम बनाया जा सके। ठीक है, ये चाह रहे थे कि जो विधायी परिषदों का बहिष्कार हो रहा है कि उसको रोक दिया जाए, जिससे राष्ट्रवादी इसके अंदर प्रवेश कर सके और इससे लाभ उठा सकें। विधान परिषदों में प्रवेश की वकालत करने वालों को स्वराजी के नाम से जाना गया। जो विधान परिषदों में प्रवेश की जो वकालत करे, जो चाह रहे थे कि विधान परिषदों में प्रवेश लिया जाए, वहाँ से फिर उनका फ़ायदा उठाया जाए।
अपरिवर्तनवादी कौन थे? राजगोपालाचारी थे, वल्लभ भाई पटेल थे, राजेंद्र प्रसाद थे, एम ए अंसारी, ये सब कौन थे? अपरिवर्तनवादी थे और जिन्हें परिवर्तन विरोधी के रूप में जाना गया है। ऐसा है, क्वेश्चंस ऐसे ही पूछ लिया जाएगा कि निम्न में से कौन से परिवर्तनवादी हैं, कौन से नेता परिवर्तनवादी नहीं है या कौन सा परिवर्तनवादी नहीं है। क्वेश्चन किसी भी रूप में पूछ सकते हैं आपसे, इसलिए इसके जो ये जो दिए गए हैं तथ्य पॉइंट दिए गए हैं, ये सारे ही इम्पोर्टेंट हैं। एक बार, एक दो बार रीडिंग कर लोगे तो ये आपके दिमाग में सही से सेट हो जाएंगे। इन्होंने परिषद में प्रवेश का विरोध किया था, रचनात्मक कार्यों की वकालत करी थी और असहयोग और बहिष्कार जारी रखा और शांतिपूर्वक सविनय अवज्ञा के लिए तैयार हो गए थे। गया अधिवेशन हुआ था 1922 में और स्वराजवादी के समाप्त या संशोधित प्रस्ताव की हार के कारण दोनों समूहों के बीच क्या हुआ, मतभेद हो गया था। ठीक है, परिवर्तनवादी और अपरिवर्तनवादियों के बीच। सी आर दास और मोतीलाल नेहरू ने कांग्रेस के अपने पद से इस्तीफा दे दिया था और एम एल मोतीलाल नेहरू सचिव थे, ने सी आर दास के अध्यक्ष के साथ, सी आर दास अध्यक्ष थे, इनके साथ स्वराजवादी पार्टी का गठन किया था। ठीक है, किसने? मोतीलाल नेहरू ने सी आर दास के साथ मिलकर। स्वराजवादियों का क्या तर्क था? वे परिषद में प्रवेश करना चाहते थे। क्यों क्यों चाहते थे प्रवेश करना? क्योंकि उन्होंने सोचा था कि ऐसा करने से आंदोलन को नकारा नहीं जाएगा, बल्कि इसका मतलब केवल संघर्ष का एक नया मोर्चा खोलना होगा। दूसरा, राजनीतिक शून्य के समय में परिषद का काम जनता को उत्साहित करेगा और उनका मनोबल बढ़ाएगा। इनके ये तर्क थे कि इसलिए चाहते थे कि परिषद में प्रवेश लिया जाए। अपरिवर्तनवादियों का क्या तर्क था? उन्होंने सोचा कि संसदीय कार्य से रचनात्मक कार्यों की उपेक्षित और संघर्षरत व्यक्तियों को मनोबल मिल, का मनोबल गिरेगा और राजनीतिक भ्रष्टाचार में वृद्धि होगी इससे। क्या स्वराजवादी पार्टी पूरी तरह से कांग्रेस से अलग थी? नहीं, वे 1907 की तरह कांग्रेस के विभाजन का कारण नहीं बने थे। वास्तव में दोनों गुट गांधी जी के संपर्क में रहे थे, ठीक है, जो कि जेल में थे। दोनों बड़े पैमाने पर आंदोलन करने के लिए एकजुट मोर्चा बनाने के महत्व को भी जानते थे और सरकार को सुधारों के लिए बाध्य भी, मतलब इन्हें पता था कि इस तरह से सरकार को सुधारों के लिए बाध्य किया जा सकता था। 1923 में दिल्ली में एक बैठक के साथ इनमें समझौता हो गया था। स्वराजवादी कांग्रेस के भीतर एक समूह के रूप में चुनाव लड़ सकते थे। स्वराजवादियों ने केवल एक शर्त रखी थी कि वे विधान परिषदों में शामिल होंगे। ठीक है, चुनाव के लिए स्वराज स्वराज्यों के का क्या घोषणा पत्र था? 1923 में घोषित किया गया कि इसने एक मजबूत उपनिवेशवादी विरोधी रुख अपनाया है। बाद में अंग्रेजों का मकसद अपने स्वार्थों की पूर्ति करना है तथा कथित सुधार केवल स्वार्थ हितों को पूरा करने के लिए किए गए थे और वे परिषदों में स्वशासन की राष्ट्रवादियों की मांग उठाएंगे। ठीक है, ये कह रहे थे कि परिषदों में पहुंचेंगे तो फिर हम स्वशासन की मांग को उठाएंगे। <clears throat> यदि उनकी मांगों को अस्वीकार कर दिया गया तो वे परिषदों के भीतर एक समान, निरंतर और लगातार अवरोध की योजना बनाएंगे। ठीक है, ये इनका चुनावी घोषणा पत्र था स्वराज्यों का। <clears throat> अब इनके प्रति गांधी जी का क्या रुख था ये भी जान लो। गांधी जी ने शुरू में तो विरोध किया था स्वराज्यों का, लेकिन 1924 में रिहाई के बाद वे धीरे धीरे स्वराज्यों के साथ सुलह की ओर बढ़ गए थे। सरकार द्वारा चरमपंथी और स्वराजवादियों के खिलाफ कार्यवाही की गई और गांधी जी ने उनके पक्ष में एकजुटता की बात की। दोनों पक्ष के मध्य 1924 में एक समझौता हुआ बेलगांव सत्र में, ठीक है, जिस अधिवेशन की अध्यक्षता किसने करी थी? गांधी जी ने। मात्र एक बार अध्यक्षता करी थी गांधी जी ने 1924 के बेलगांव अधिवेशन की। यह सहमति बनी कि स्वराजवादी परिषद में कांग्रेस के एक अभिन्न अंग के रूप में काम करेंगे, ठीक है, यहाँ पे ये सहमति बनाई गई थी। परिषद में स्वराजवादियों की गतिविधि क्या थी? धीरे धीरे व्यापक दंगों और उत्तरदायित्व प्रतिरोध के मुद्दे पर आंतरिक विभाजन के कारण उनकी स्थिति कमजोर हो गई थी। स्वराजवादियों के भीतर एक गुट प्रतिक्रियावादी सहयोग पार्टी के रूप में टूट गया था। जब उन्होंने बंगाल में जमींदारों के खिलाफ काश्तकारों को समर्थन नहीं दिया तो स्वराजवादियों ने कई मुसलमानों का समर्थन खो दिया। सी आर दास का निधन हो गया था और इससे क्या हुए? कमजोर हो गए। स्वराजवादियों के बीच प्रतिक्रियावादी Lala Lajpat Rai, M N M M Malviya और एन सी केलकर ने सरकार के साथ सहयोग की वकालत की और वे तथाकथित हिंदू हितों की रक्षा भी करना चाहते थे। इस प्रकार स्वराजवादियों के नेतृत्व ने मार्च 1926 में जन आंदोलन सविनय अवज्ञा में पुनः विश्वास दिखाया और मार्च 1926 में विधानमंडल से अलग हो गए थे, जो स्वराजवादी थे। दूसरे गुट ने 1926 के चुनाव लड़े और वह अच्छा प्रदर्शन नहीं कर पाया। स्वराजवादियों ने लाहौर अधिवेशन हुआ था उन्नीस सौ उनतीस, इसमें पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव पारित होने और सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू होने के कारण अंतिम रूप से 1930 में विधानमंडल का दामन छोड़ दिया था। <clears throat> क्या उपलब्धियां मिली भाई इन्हें? विट्ठल भाई विट्ठल भाई पटेल को 1925 में केंद्रीय विधानसभा का स्पीकर चुना गया था और 1928 का सार्वजनिक सुरक्षा विधेयक, पब्लिक सेफ्टी बिल बोलते हैं इसको, जिसका उद्देश्य क्या था? सरकार को अवांछनीय और विध्वंसकारी चरित्र वाले विदेशियों को निर्वासित करने का अधिकार देना था, ठीक है, ये पारित हो गया था। ध्यान रखेंगे पब्लिक सेफ्टी बिल का क्या उद्देश्य था, ठीक है, इंपॉर्टेंट है ये। उन्होंने बजट अनुदानों पर कई बार सरकार के विरुद्ध मतदान किया था और इन्होंने सरकार के खिलाफ आंदोलन किया और सशक्त भाषण दिए। ओके, गांधी इन्होंने राजनीति राजनीतिक शून्य को तब भरा जब राष्ट्रीय आंदोलन धीरे धीरे अपना सामर्थ्य खो रहा था। मोंटफोर्ड योजना के खोखलेपन को उजागर किया इन्होंने और उन्होंने दिखाया कि परिषदों का रचनात्मक उपयोग किया जा सकता है, ठीक है। कमजोरियां क्या रही हैं स्वराजवादियों की? उनके पास कांग्रेस की तरह जन समर्थन नहीं था, पूरी तरह से अखबार प्रकाशनों पर निर्भर थे ये। व्यवधानवादी रणनीति की अपनी सीमाएं थी इनकी और परस्पर विरोधी विचारों के कारण अपने गठबंधन सहयोगियों के साथ ये नहीं चल सके। कार्यालयों के भत्तों और विशेषाधिकारों का विरोध करने में विफल रहे ये और बंगाल में किसान विद्रोह का समर्थन करने में विफल रहे और मुस्लिम समर्थन को इन्होंने खो दिया।
अब आया अपरिवर्तनवादियों के द्वारा रचनात्मक कार्य, इनके द्वारा क्या किए गए। अब तक तो परिवर्तनवादी स्वराजवादियों के पढ़े हैं हमने। उन्होंने खुद को उस काम के लिए समर्पित किया जो उन्हें जनता से जोड़े। आश्रमों का विस्तार हुआ, युवा पुरुषों महिलाओं ने आदिवासी और निचली जातियों के मध्य काम किया, चरखे और खादी के काम को लोकप्रिय बनाया, अनेक राष्ट्रीय स्कूल कॉलेज स्थापित किए जहां छात्रों को गैर औपनिवेशिक वैचारिक ढांचे में प्रशिक्षित किया जाता था। हिंदू मुस्लिम एकता के लिए सराहनीय कार्य किए थे इन्होंने। इन्होंने विदेशी कपड़ों, शराब के बहिष्कार, अस्पृश्यता के विरुद्ध इन सब के लिए काम किया था और इन्होंने सविनय अवज्ञा के आधार के स्तंभ के रूप में भी काम किया था, जो कौन थे? अपरिवर्तनवादी थी, उनका काम दिखाया। अब इनकी क्या कमजोरियां रही हैं अपरिवर्तनवादियों की भी। राष्ट्रीय शिक्षा ग्रामीण आबादी और शहरी गरीब शहरी निवासियों तक नहीं पहुंच सकी थी। खादी और पश्चिमी कपड़ों से महंगी थी खादी जो थी। जबकि अस्पृश्यता के बारे में बात की गई थी, भूमिहीन खेतीहर मजदूरों जो ज़्यादातर हरिजन थे की आर्थिक दशा सुधारने का कोई प्रयास नहीं किया गया था। स्वराजवादी और अपरिवर्तनवादी द्वारा यथासंभव सहयोग बनाए रहा, बनाए रखा रहा और जब भी नई राजनीतिक संघर्ष के लिए अवसर मिला तब वे एकजुट होने में सक्षम रहे। ठीक है, इनकी कमजोरियाँ थी। अब नई शक्तियों का उदय हुआ, समाजवादी विचार, युवा शक्ति, व्यापार संघ। 1930 का दशक आधुनिक भारतीय इतिहास में कई कारणों से ऐतिहासिक था। क्यों था भैया ऐतिहासिक? भारतीय जनता द्वारा राष्ट्रीय आंदोलन में प्रवेश किया गया, राष्ट्रीय स्तर पर राजनीतिक विचारों का चित्रण था, सत्य अहिंसा पर आधारित सत्याग्रह के गांधीवादी दर्शन ने जनता को विश्वास दिलाया और इस समय अंतर्राष्ट्रीय राजनीतिक विचारों का बहुत प्रभाव था। ठीक है, मार्क्सवादी और समाजवादी विचार आगे थे, इनका प्रसार होना शुरू हो गया था यहाँ पे। इन विचारों से J L Nehru, M C Bose के नेतृत्व में आईएनसी के अंदर वामपंथ का उदय हुआ। वे रूसी क्रांति से प्रेरित थे और गांधीवादी विचारों से असंतुष्ट होकर उग्र सुधारवादी समाधान की मांग करने लगे थे और ये युवा राष्ट्रवादी थे। स्वराजवादी और अपरिवर्तनवादी दोनों के आलोचक थे। ठीक है, जो मार्क्सवादी थे या समाजवादी। पूर्ण स्वराज के नारे के साथ साम्राज्यवाद विरोधी स्वर की अभिव्यक्ति के पक्षधर थे। अंतर्राष्ट्रीय घटनाओं से बहुत प्रभावित थे। राष्ट्रवादी और साम्राज्यवाद विरोधी विचारधारा को सामाजिक न्याय के साथ संयोजित करने की आवश्यकता पर बल दिया था। और कॉमिंटर्न के दूसरे अधिवेशन के पश्चात एम एन रॉय, अंबानी मुखर्जी अन्य के द्वारा ताशकंद उज्बेकिस्तान में 1920 में कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया का गठन किया गया था। ठीक है, ये ध्यान रखना, कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया का गठन कब किया था और किसने किया था। 1924 में एस ए डांगे, मुजफ्फर अहमद, शौकीन उस्मानी, नलिनी गुप्ता आदि कम्युनिस्टों को कानपुर बोल्शेविक षड्यंत्र केस में जेल में डाल दिया गया था। अब यहाँ क्वेश्चन ये बन सकता है कि कानपुर बोल्शेविक षड्यंत्र केस से रिलेटेड नेता कौन कौन रहे हैं। ठीक है, तो ये ध्यान रखना है।
जातीय आंदोलन सत्यशोधक समाज, सत्यशोधक की स्थापना हुई थी अठारह सौ तिहत्तर में, कहाँ? महाराष्ट्र के अंदर। और किसने करी थी? ज्योतिबा फुले ने। एक जातीय आंदोलन था ये। जस्टिस पार्टी की स्थापना हुई थी 1914 में मद्रास में, ये सी एन मुदालियार और पी त्यागराजन ने की थी। नायर सर्विस सोसाइटी 1914 में स्थापना हुई थी और ये करी थी पी एन पिल्लई ने। आत्मसम्मान आंदोलन 1925 में स्थापना हुई थी और मद्रास में, और ये पेरियार ई वी रामास्वामी इसके आंदोलन करता थे। महारों का आंदोलन ये चला था महाराष्ट्र के अंदर, अंबेडकर इसके आंदोलन करता थे। कट्टरपंथी एजवा, एजवा जो था ये चला था केरल के अंदर, ये के अयप्पन और के सी सी केसवन ये आंदोलन करता थे। यादवों का आंदोलन बिहार में हुआ था सामाजिक स्थिति में सुधार के लिए, और यूनियनिस्ट पार्टी ये पंजाब में फजल हुसैन ने चलाया था, ठीक है। तो ये जातीय आंदोलन है इम्पोर्टेंट, इनका भी ध्यान रखेंगे, ठीक है। यहाँ से चल रहा था बोल्शेविक षड्यंत्र केस, और इसके बाद ये देख लो, पहले मैंने लिस्ट पढ़ा दी है ना, पहले ये देखना था, चलो अब देख लेते हैं इसको। 1925 में कानपुर में भारतीय कम्युनिस्ट कॉन्फ्रेंस में कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया की नींव रखी गई थी। उन्नीस सौ उनतीस में प्रसिद्ध मेरठ षड्यंत्र केस में कम्युनिस्टों का सरकार द्वारा दमन किया गया था और मजदूर और किसान दलों के माध्यम से, जो कि पूरे देश में संगठित थे, मार्क्सवाद और साम्यवाद की विचारधारा का प्रसार प्रसार किया गया, ठीक है। युवाओं की क्या सक्रियता रही है? पूरे भारत में छात्र संगठन स्थापित किए गए तथा अधिवेशन आयोजित किए गए। उन्नीस सौ अट्ठाईस में जवाहरलाल नेहरू ने अखिल बंगाल छात्र सम्मेलन की अध्यक्षता की थी। किसानों का प्रदर्शन हुआ भाई, काश्तकारी नियमों में संशोधन हुआ, भू राजस्व में कमी हुई, बेदखली के खिलाफ संरक्षण, ऋणग्रस्तता से राहत के लिए किसानों ने प्रदर्शन किए। इसी तरह के आंदोलन आंध्र प्रदेश के अंदर हुए, राजस्थान, बॉम्बे, मद्रास के रैयतवाड़ी क्षेत्रों में हुए थे और गुजरात में बारदोली सत्याग्रह का नेतृत्व वल्लभ भाई पटेल ने किया था। व्यापार संघ का विकास हुआ, ए I T U C, ठीक है, ए I T U C, ठीक है, इसका नेतृत्व 1920 में स्थापित हुई थी। किसके नेतृत्व में? अच्छा, ए I T U C के नेतृत्व में व्यापार संघ का गठन हुआ था 1920 में। लाला लाजपत राय इसके पहले अध्यक्ष बने थे, दीवान चमनलाल इसके पहले महासचिव थे और तिलक भी महत्वपूर्ण व्यक्तित्व थे इसमें, ठीक है। व्यापार संघ का विकास ध्यान रखेंगे। जातीय आंदोलन कभी-कभी विभाजनकारी, रूढ़िवादी और कई प्रकार से संभावित रूप से कट्टरपंथी शामिल थे जातीय आंदोलनों के अंदर, और जो जातीय आंदोलन हुए हैं मैंने आपको यहाँ बता दिए हैं। समाजवाद के साथ क्रांतिकारी गतिविधियां क्या-क्या हुई हैं? असहयोग आंदोलन की अचानक वापसी एवं कई राष्ट्रवादियों द्वारा अहिंसा पर बल देने से राष्ट्रवादियों की रणनीति पर प्रश्न चिन्ह उठाए गए। नए कम्युनिस्ट समूह मार्क्सवाद, समाजवाद और श्रमजीवी वर्ग हित के पक्षधर थे। रूसी क्रांति हुई थी 1917 में, इससे युवा प्रेरित हुए। क्रांतिकारियों के आत्म बलिदान की प्रशंसा से भरे आत्मशक्ति, सारथी और बिजली जैसे लेखों से युवा प्रभावित हुए, ठीक है।
Hindustan Republican Association Punjab, UP और बिहार में चला। रामप्रसाद बिस्मिल द्वारा 1923 में गांधी द्वारा असहयोग आंदोलन को वापस लेने की प्रतिक्रिया के रूप में संगठन बनाया गया था। एचआरए इसकी शाखा यूपी में प्रसारित थी। इनकी कलकत्ता और देवगढ़ में बम बनाने की फैक्ट्री थी। एस एन सान्याल, लाला हरदयाल इनके सदस्य थे। युगांतर, सूर्य सेन, अरविंद घोष, बारीन्द्र कुमार घोष, ये इसके संस्थापक थे सब युगांतर के। और भारतीय स्वतंत्रता के लिए बंगाल में क्रांतिकारी समिति का संचालन गुप्त रूप से किया जा रहा था इसके अंदर, ठीक है। चटगांव विरोधी विद्रोही समूह बंगाल में चटगांव से रिलेटेड है सूर्य सेन, मास्टर सूर्य सेन, और प्लेस का नाम भी ध्यान रखना है, ये चटगांव विद्रोह संबंधित है बंगाल से। के अधीन शस्त्रागार पर छापा मारा गया और उसे लूट लिया गया, ठीक है। चटगांव विद्रोह में कौन सी घटना हुई थी ये भी ध्यान रखेंगे। क्रांतिकारियों को हथियार और बारूद की आपूर्ति करने का प्रयास कर रहे थे ये। उन्होंने टेलीफोन और टेलीग्राम संचार व्यवस्था को नष्ट कर दिया, रेल की पटरियां उखाड़ दी, यहाँ तक कि महिलाएं भी हिस्सा थीं और उनमें से अधिकांश को बाद में फांसी की सज़ा दी गई थी, ठीक है। प्रमुख महिला क्रांतिकारी कौन थी इससे रिलेटेड? बीना दास थी, शांति घोष, प्रीति लता वाडेकर। ये नाम ध्यान रखना, ये मोस्ट इम्पोर्टेंट नाम है, एग्जाम में इनसे क्वेश्चन पूछ लिया गया है। कांग्रेस समाजवादी पार्टी की स्थापना हुई 1934 में। क्या कारण था इसकी स्थापना का? 1934 में कांग्रेस के अंदर समाजवादी विचारों के बढ़ते प्रभाव के कारण आचार्य नरेंद्र देव, जयप्रकाश नारायण और अच्युत पटवर्धन ने कांग्रेस समाजवादी पार्टी की स्थापना की थी। तीनों का नाम ध्यान रखना है। और अन्य सदस्य कौन कौन थे? राम मनोहर, राज मनोहर लोहिया थे, कमला देवी थी, मीनू मसानी और अशोक मेहता। ये भी समाजवादी पार्टी की स्थापना से रिलेटेड थे। प्रांतों में कांग्रेस शासन आया। भारत सरकार अधिनियम 1935 प्रांतीय स्वायत्तता प्रदान की गई थी। इसके तहत के प्रावधानों के अनुसार उन्नीस सौ सैंतीस में प्रांतीय चुनाव आयोजित हुए। उस समय ब्रिटिश भारत में कितने प्रांत थे? ग्यारह प्रांत थे को टोटल। तथा विधानसभाओं में कुल सीटों की संख्या थी पाँच पंद्रह सौ पिचासी। सामान्य सीट छः सौ सैंतीस थी, मुस्लिम सीट चार सौ बयासी थी, महिलाओं के लिए इकतालीस सीटें थी। इस सांप्रदायिक पद्धति के कारण अनेक क्षेत्रीय पार्टी का जन्म हुआ, जैसे इंडिपेंडेंस वर्कर पार्टी, किसने स्थापना करी थी इसकी? अंबेडकर ने। कृषक प्रजा पार्टी, इसकी स्थापना करी थी फजलुल हक ने, ठीक है। कांग्रेस मंत्रिमंडलों के अधीन किए गए सुधार, क्या क्या सुधार किए गए हैं कांग्रेस मंत्रिमंडलों के द्वारा? नागरिक सुधार में आपातकालीन शक्तियों से संबंधित कानून रद्द कर दिए। हिंदुस्तान सेवा दल, युवा लीग जैसे अवैध संगठनों पर से इन्होंने प्रतिबंध हटा दिए। प्रेस पे, प्रेस पर से प्रतिबंध हटाए। समाचार पत्रों को काली सूची से बाहर कर दिया। जब्त हथियार और हथियारों के निरस्त लाइसेंस पुनः प्रदान कर लिए और <clears throat> पुलिस और सीआईडी की शक्तियों को प्रतिबंधित किया गया। राजनीतिक कैदियों को रिहा किया गया। बॉम्बे में सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान जब्त की गई भूमि की बहाली की गई। सविनय अवज्ञा आंदोलन से जुड़े अधिकारियों की पेंशन प्रारंभ की गई, ठीक है।
कृषि सुधार क्या क्या हुए हैं? शक्ति और वित्तीय संसाधनों का अभाव हुआ, समय की कमी हुई आदि समस्याएं थी और इन समस्याओं का समाधान किया गया। वर्ग संघर्ष को हल किया जाना था। कृषि की अत्यधिक जटिल संरचना थी। दूसरा सदन जमींदारों, पूंजीपतियों आदि के वर्चस्व वाला था। भूमि राहत, ऋणग्रस्तता से राहत, वन चराई शुल्क, भू राजस्व की बकाया राशि, भूमि अधिकार पर नियम बनाए गए। ठीक है, कृषि सुधार किए गए। और दिया था नागरिक सुधार ये हुए थे। श्रमिक सुधार क्या हुए भाई? श्रमिकों के हित और औद्योगिक शांति को बढ़ावा दिया गया। उचित मध्यस्थता और बेहतर समन्वय की मशीनरी स्थापित की गई। काम की बेहतर स्थितियाँ और उचित मजदूरी प्रदान की गई और उद्योगों में हड़तालों को कम किया गया। समाज कल्याण क्या हुआ? हरिजनों का कल्याण के कल्याण पर बल दिया गया। प्राथमिक तकनीकी और उच्च शिक्षा, सार्वजनिक स्वास्थ्य और स्वच्छता की ओर ध्यान दिया गया। ठीक है, ये समाज कल्याण में जेल सुधार किया गया। खादी और स्वदेशी उद्यमों को प्रोत्साहन दिया गया। अन्य सुधार क्या हुए? राष्ट्रीय योजना समिति 1938 में कांग्रेस, कौन थे? सुभाष चंद्र बोस इसके अध्यक्ष थे, बनाई गई थी राष्ट्रीय योजना समिति। जन साक्षरता अभियान शुरू हुआ था। कांग्रेस पुलिस स्टेशन और पंचायतें स्थापित हुई। कांग्रेस शिकायत समिति बनाई गई। ठीक है, अब हैं प्रांतों में कांग्रेस मंत्रिमंडलों द्वारा किए गए काम। क्या क्या काम किए गए हैं? संयुक्त प्रांत में क्या काम किए गए, किसके द्वारा? कांग्रेस मंत्रिमंडलों के द्वारा। क्या परिवर्तन हुए? काकोरी और अन्य षड्यंत्रों में शामिल कैदियों की रिहाई की गई। यूपी काश्तकारी अधिनियम उन्नीस सौ उनतालीस ने आगरा और अवध में सभी वैधानिक काश्तकारों को वंशानुगत अधिकार दे दिए थे। 1938 में कानपुर में हुई बड़ी हड़ताल की जांच के लिए राजेंद्र प्रसाद की अध्यक्षता में श्रमिक जांच समिति बनी थी और गैर कानूनी मांगों का उन्मूलन हुआ, जैसे नजराना, उपहार देने के लिए मजबूर करना और बेगारी, बंधुआ मजदूरी, ये सब, इन सब का उन्मूलन हो गया था। मध्य प्रांत में क्या सुधार हुए? भूमि मालिकों के क्षेत्रों में कार्यकाल की सुरक्षा का विस्तार करते हुए काश्तकारी सुधार हुए। कर्जदार को राहत और मनी लॉन्ड्रिंग व्यवसाय का विनियमन दिया गया। उड़ीसा में क्या सुधार हुए? काश्तकारी अधिनियम उन्नीस सौ अड़तीस पारित हुआ, जिसमें मुफ्त हस्तांतरण, अवैध उगाही को प्रतिबंधित करने, ब्याज की बकाया राशि में कमी कर दी गई। कर्ज सुधार को राहत और जमींदारी प्रथा का विनियमन किया गया। मद्रास कर्जदार को राहत मिली, जमींदारी प्रथा का विनियमन हुआ, संचित भूमि में कमी आई, चराई शुल्क में कमी की गई और श्रम विवादों का आंतरिक निपटान हुआ। बॉम्बे में सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान जब्त की गई भूमि वापस कर दी गई। काश्तकारी सुधार कार्यकाल की सुरक्षा प्रदान करते थे और संचित हितों में कमी की गई, चराई शुल्क का उन्मूलन कर दिया गया और कपड़ा जांच समिति द्वारा मजदूरी में वृद्धि की सिफारिश की गई। बिहार के अंदर क्या हुआ? राजनीतिक कैदियों को छोड़ दिया गया और उन्नीस सौ सैंतीस अड़तीस में काश्तकारी कानून लाया गया। एन डब्ल्यू एफ पी काश्तकारी सुधार कार्यकाल को सुरक्षा प्रदान करते थे। ठीक है, एन डब्ल्यू एफ पी समझ रहे हो ना, नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर प्रोविंस।
अब है chapter Simon commission, Nehru report, सविनय अवज्ञा आंदोलन, गोलमेज सम्मेलन, सबके बारे में पढ़ेंगे अब इसके अंदर, ठीक है। साइमन कमीशन 1927 में आया था। 1919 के अधिनियम की समीक्षा के लिए 1927 में सर जॉन साइमन की अध्यक्षता में भारतीय संवैधानिक आयोग का गठन किया गया था, ठीक है। इसमें सात सदस्यीय दल में कोई भी भारतीय प्रतिनिधि नहीं था, इसके कारण इसका विरोध किया गया था और ये तीन फरवरी 1928 को भारत पहुंच गया था। गठन ध्यान रखना 1927 में हुआ था, भारत कब पहुंचा था? 1928 में, ठीक है। भारत में साइमन कमीशन का कई कारणों से कड़ा विरोध हुआ था। विरोध क्यों हुआ था इसका? क्योंकि कमीशन को नस्लवादी और उपनिवेशवादी के रूप में देखा गया था, क्योंकि इसमें ब्रिटिश संसद के सात सदस्य थे और एक भी इसमें भारतीय शामिल नहीं था, इसलिए साइमन कमीशन का इंडिया के अंदर विरोध चल रहा था। नारा क्या था इसमें? साइमन गो बैक, ये इसका नारा था। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर कमीशन के पक्ष में थे, ठीक है। साथ ही पूंजीपति, जमींदार और देशी नरेश भी साइमन कमीशन के पक्ष में थे। क्या सिफारिशें थी इसकी, ये भी पता होना ज़रूरी है। इसमें प्रांतों में द्वैध शासन को समाप्त करने, उत्तरदायी सरकार को स्थापित करने का प्रस्ताव रखा गया था। इसके द्वारा केंद्र में संसदीय उत्तरदायित्व को अस्वीकार किया गया था कि केंद्र में संसदीय उत्तरदायित्व नहीं होगा। गवर्नर जनरल को मंत्रिमंडल के सदस्यों को नियुक्त करने की शक्ति दे देनी चाहिए थी, ये कहा गया था। और इसने सिफारिश की थी कि सांप्रदायिक आधार पर मतदान को बनाए रखा जाए, जो सेपरेट इलेक्टोरल था। इसने संघ के अनुमोदन के विचार को स्वीकार किया था। इसने सुझाव दिया था कि वृहद भारत के लिए एक परामर्शदात्री परिषद की स्थापना की जाएगी, जिसमें ब्रिटिश प्रांतों के साथ साथ रियासतों के प्रतिनिधि भी शामिल होंगे। यह भी सुझाव दिया गया कि भारतीय सेना का भारतीयकरण किया जाए, हालांकि ब्रिटिश सेना को बरकरार रखा जाना चाहिए। तो ये सब क्या थी? साइमन कमीशन की सिफारिशें थी, ठीक है। साइमन कमीशन के प्रति समूह और पार्टियों की क्या प्रतिक्रिया रही वो भी देखो। कांग्रेस ने तो विरोध किया था भाई इसका, साइमन कमीशन का। हिंदू महासभा ने कांग्रेस का पक्ष लेते हुए साइमन कमीशन का विरोध किया था। मुस्लिम लीग जिन्ना के अंतर्गत एक गुट ने कमीशन का विरोध किया था और मोहम्मद शफ़ी लाहौर अधिवेशन 1927 के अंतर्गत एक गुट ने इसका समर्थन किया था। संघवादी पंजाब कमीशन का समर्थन किया। जस्टिस पार्टी ने भी इसका समर्थन किया था। अंबेडकर ने बहिष्कृत हितकारिणी सभा की ओर से इन्होंने दलित वर्गों के लिए आवश्यक अधिकारों और सुरक्षा उपायों के लिए ज्ञापन प्रस्तुत किया। इन्होंने दोनों पुरुष वर्ग के लिए सार्वभौमिक और वयस्क मताधिकार का तर्क दिया, ठीक है। तो इन्होंने इसका समर्थन किया था। अब आई नेहरू रिपोर्ट।
नेहरू रिपोर्ट कब आई थी? 1928 में। और इसके अंदर क्या था? साइमन कमीशन में कोई भारतीय नहीं होने पर जब कांग्रेस ने तीव्र विरोध किया तो इस अवसर पर भारतीय सचिव लॉर्ड बर्कनहेड, इनका नाम ध्यान रखेंगे, ने भारतीयों को चुनौती दी कि वे इस तरह का संविधान बनाए जो सभी दलों को स्वीकार्य हो। कांग्रेस ने इस चुनौती को स्वीकार करते हुए संविधान के प्रारूप के लिए नौ व्यक्तियों को चुना और अतः नेहरू रिपोर्ट का प्रारूप मोतीलाल नेहरू ने और तेज बहादुर सप्रू ने तैयार किया था। ठीक है, ध्यान रखेंगे नेहरू रिपोर्ट का प्रारूप किसने तैयार किया था। इसके सदस्यों में थे तेज बहादुर सप्रू, सुभाष चंद्र बोस, एम एस अन्य, मंगल सिंह, अली इमाम, शोएब कुरैशी, जी आई प्रधान, ये सब इसके सदस्यों में शामिल थे। क्या सिफारिश थी नेहरू रिपोर्ट की? भारत को डोमिनियन स्टेट का दर्जा मिले, सांप्रदायिक निर्वाचन पद्धति को समाप्त किया जाए, भाषाई आधारों पर प्रांतों का गठन, उन्नीस मौलिक अधिकारों की मांग की सिफारिश की गई, जिसमें महिलाओं को समान अधिकार, संघ बनाने का अधिकार, सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार शामिल हो, केंद्र और प्रांतों में उत्तरदायी सरकार बने, मुस्लिमों के सांस्कृतिक धार्मिक हितों को पूर्ण संरक्षण मिले, धर्म से राज्य का पूर्ण विघटन हो, सिंध को बॉम्बे से पृथक करके अलग प्रांत बनाया जाए, देसी रियासतों के नरेशों के अधिकारों की रक्षा हो, सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना हो। ठीक है, केंद्रीय विधायिका के निम्न सदन प्रांतीय विधानसभाओं के सदस्य निर्वाचित होंगे, परंतु जहाँ मुसलमान अल्पमत अल्पमत में है वहाँ उनकी सीटें सुरक्षित होंगी, जहाँ हिंदू अल्पमत में है वहाँ उनकी सीटें सुरक्षित होंगी। प्रांतीय व्यवस्थापिकों का कार्यकाल पाँच वर्ष का होगा और इसका प्रमुख कौन होगा? गवर्नर होगा। तो ये सारी नेहरू रिपोर्ट की सिफारिशें थी और नेहरू रिपोर्ट किसने इसका प्रारूप तैयार कर दिया था ये बता दिया, साइमन कमीशन के बारे में पूरी डिटेल बता दी है, इससे ज़्यादा यहाँ से क्वेश्चन आउट होने की संभावना नहीं है। अब आया कांग्रेस का कलकत्ता अधिवेशन 1928, इस सत्र में नेहरू रिपोर्ट को मंजूरी दी गई थी, ये भी ध्यान रखना है। जवाहरलाल नेहरू, सुभाष चंद्र बोस, सत्यमूर्ति जैसे युवा नेताओं ने डोमिनियन प्राप्ति के लक्ष्य पर असंतोष व्यक्त किया था। सरकार को इस लक्ष्य को स्वीकार करने के लिए एक वर्ष का समय दिया गया था डोमिनियन सरकार के लिए। यदि सरकार ने एक वर्ष के अंत तक डोमिनियन स्टेट के आधार पर संविधान को स्वीकार नहीं किया तो कांग्रेस पूर्ण स्वतंत्रता की मांग करेगी, बल्कि अपने इस लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए एक सविनय अवज्ञा आंदोलन भी शुरू करेगी। ठीक है, ये कहा गया था। जो नेहरू रिपोर्ट तैयार कर रहे थे उन्होंने कहा था कि अगर एक साल के अंदर हमें डोमिनियन स्टेट का दर्जा नहीं मिला तो फिर हम पूर्ण स्वतंत्रता की मांग करेंगे और उसके लिए हम एक आंदोलन भी चलाएंगे। जिन्ना की चौदह सूत्री मांगे क्या क्या थी भैया उन्नीस सौ उनतीस में? संविधान की भाषा का भाषा रूप संघीय हो, प्रांतों को अवशिष्ट शक्तियाँ प्रदान की जाए, ये थी जिन्ना की चौदह सूत्र की मांगे। ठीक है, प्रांतीय स्वायत्तता प्रदान की जाए, राज्य की सहमति के बिना कोई संवैधानिक संशोधन ना हो। ठीक है, विधानसभा और सरकारी सेवाओं में योग्यता के आधार पर मुसलमानों को पर्याप्त अवसर मिले, केंद्रीय विधानमंडल में एक तिहाई प्रतिनिधित्व आरक्षित किया जाए, मुसलमानों के लिए। मुसलमानों को सांप्रदायिक समूह का निर्वाचक पृथक निर्वाचन पद्धति से किया जाए, ठीक है। तीन चौथाई सदस्यों के समर्थन के बिना किसी भी बिल को पारित ना किया जाए। क्षेत्रीय वितरण के कारण मुस्लिम बहुमत प्रभावी ना हो। सभी संप्रदायों को धर्म, पूजा, उपासना, विश्वास, विचार और शिक्षा की पूर्ण स्वतंत्रता मिले। मुस्लिम संस्कृति, पर्सनल लॉ और धर्मार्थ संस्थाओं को सुरक्षा प्रदान की जाए। सिंधु को बम्बई से पृथक करके नया प्रांत बनाया जाए और मुस्लिम अधिकारों की रक्षा हो। तो ये सारी क्या थी? चौदह सूत्रीय जिन्ना की मांग थी। आपको सारी पता होनी चाहिए, ठीक है। इकतीस अक्टूबर उन्नीस सौ उनतीस वायसराय लॉर्ड इरविन इस टाइम पे वायसराय थे। इरविन घोषणा पत्र। ब्रिटिश सरकार का इरादा भारत को भविष्य में डोमिनियन स्टेटस प्रदान करना था, ये कहा गया था इरविन घोषणा पत्र में। हालांकि किसी भी घटनाक्रम में इसका उल्लेख नहीं था। उन्होंने साइमन कमीशन 1927 द्वारा अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत करने के बाद गोलमेज सम्मेलन का आयोजन किया था। दो नवंबर उन्नीस सौ उनतीस दिल्ली घोषणा पत्र पर राष्ट्रीय नेताओं द्वारा गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने के लिए कुछ मांग रखी गई थी। वायसराय इरविन द्वारा इन मांगों को अस्वीकार कर दिया गया था, ठीक है। दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस में हुआ कांग्रेस का लाहौर अधिवेशन और इसकी अध्यक्षता करी थी जवाहरलाल नेहरू ने, ठीक है। गांधी जी का समर्थन मिला था इन्हें। कांग्रेस ने पहले गोलमेज सम्मेलन का बहिष्कार करने का फैसला किया क्योंकि वह भारत के लिए संविधान का मसौदा तैयार करने के लिए एक संविधान सभा को बुलाना चाहते थे, जिसे ब्रिटिश सरकार ने अस्वीकार कर दिया था, ठीक है। तो इन्होंने क्या कहा कि हम पहले गोलमेज सम्मेलन का बहिष्कार करेंगे। गांधी जी द्वारा प्रस्तुत की गई थी ग्यारह सूत्री मांग इकतीस जनवरी 1930 को। ये भी देखो कौन कौन सी मांग थी गांधी जी की। सेना के व्यय और सिविल सेवा के वेतनों में पचास प्रतिशत की कटौती करें, डाक आरक्षण बिल पास किया जाए, शराबबंदी हो पूरी तरह से, राजनीतिक बंदियों की रिहाई हो, आपराधिक गुप्तचर विभाग में सुधार हो, हथियार कानून में सुधार करके आत्मरक्षा हेतु भारतीयों को बंदूक इत्यादि के लाइसेंस की स्वीकृति दी जाए, रुपया स्टर्लिंग के विनिमय अनुपात को घटाकर एक सीलिंग चार पेंस करना, ठीक है। ये सब क्या थे? ये गांधी जी की ग्यारह सूत्री मांगे थीं। वस्त्र उद्योग को संरक्षण मिले, भारतीय समुद्र तट केवल भारतीयों के लिए आरक्षित करना, भूमि कर में कटौती हो, उस पर काउंसिल का नियंत्रण ना हो, नमक कर और नमक पर सरकारी एकाधिकार समाप्त करना, ठीक है। इन ग्यारह सूत्रीय मांगों को गांधी जी द्वारा अपने पत्र यंग इंडिया में प्रस्तुत किया गया है। अब यंग इंडिया ध्यान रखना है किसका पत्र था, गांधी जी का। सविनय अवज्ञा आंदोलन की पृष्ठभूमि का निर्माण हुआ, कैसे हुआ भाई? अनेक रूपों में साम्राज्यवादी विरोधी मनोदशा की अभिव्यक्ति हुई, जैसे साइमन विरोधी आंदोलन हुआ, उग्र विरोध हुआ, क्रांतिकारी आतंकवाद हुआ, को पुनर्जीवित होना, उन्नीस सौ उनतीस की वैश्विक आर्थिक मंदी, उससे उत्पन्न तनाव, सरकार से कोई सकारात्मक उत्तर नहीं मिला। गांधी जी द्वारा नमक सत्याग्रह को केंद्रीय मुद्दा बनाकर सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू करने का फैसला किया गया। नमक और सविनय अवज्ञा, नमक का मुद्दा जनता के सभी वर्गों को प्रभावित करता था और इसमें कोई फूट हिंदू मुस्लिम वाला निहितार्थ नहीं था, ठीक है। ये एक भावनात्मक मुद्दा था, इस मुद्दे से छोटे बड़े ऊंच नीच सभी जुड़े हुए थे। अतः गांधी जी के वर्ग समन्वय की अवधारणा को पूरा कर रहा था। अब सविनय अवज्ञा आंदोलन या नमक सत्याग्रह बोलते हैं इसको, कब शुरू हुआ? दांडी मार्च शुरू हुआ था 12 मार्च से 6 अप्रैल 1930 को। इसकी तो डेट भी इम्पोर्टेंट है, ठीक है। क्या हुआ इसमें? नमक सत्याग्रह दांडी मार्च के लिए 12 मार्च 1930 से शुरू हुआ। यह सविनय अवज्ञा आंदोलन का पहले चरण का हिस्सा था। गांधी जी द्वारा दांडी मार्च का नेतृत्व साबरमती आश्रम से सागर तट के निकट दांडी गांव से किया गया था। वे 6 अप्रैल 1930 को दांडी पहुंचे और समुद्र तट से नमक बनाकर नमक कानून को तोड़ा था, ठीक है। विभिन्न स्थानों पर सत्याग्रह हुए। कहाँ कहाँ पे वे? तमिलनाडु सी राजगोपालाचारी ने तंजौर तट पर, त्रिचनापल्ली से वेदारण्यम, वेदारण्यम तक मार्च का आयोजन किया था इन्होंने, तमिलनाडु में राजगोपालाचारी ने। मालाबार में के केलप्पन, जो वाइकोम सत्याग्रह के लिए जाने जाते हैं, ने नमक सत्याग्रह का आयोजन किया था। उड़ीसा में कौन थे? गोपाल बंधु चौधरी ने बालासोर कटक में इसका आयोजन किया था। पेशावर में बादशाह खान थे, खान अब्दुल गफ्फार खान थे, इन्होंने खुदाई खिदमतगार लाल कुर्ती का गठन किया था, ने मजबूत मार्च का आयोजन किया। धरासणा में सरोजनी नायडू ने अभियान का नेतृत्व किया था। मणिपुर और नागालैंड में तेरह साल की उम्र में रानी गैडिनलियू ने अंग्रेजों के खिलाफ झंडा लहराया था। रानी गैडिनलियू हेराका कल्ट 1930 मणिपुर से जुड़ी थी ये। नेहरू ने रानी क्वीन की उपाधि दी थी इनको और उन्हें रानी गैडिन, गैडिनलियू के रूप में स्थानीय स्तर पर लोकप्रियता हासिल हुई थी। अब देखो भाई, ये जो जगह के नाम है ना, कहाँ से किस किस ने इसका नेतृत्व किया है नमक सत्याग्रह आंदोलन का, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। सारा ही इम्पोर्टेंट है, सबका ध्यान रखेंगे, ठीक है। सहभागिता की व्यापकता 1920 से 22 की तुलना में मुस्लिम भागीदारी बहुत कम थी। महिलाओं और छात्रों ने भाग लिया और आदिवासी श्रमिकों और किसानों की सक्रिय भागीदारी रही थी, ठीक है। अब सविनय अवज्ञा आंदोलन की असहयोग आंदोलन के साथ तुलना, ठीक है, इन दोनों की तुलना करके बताया गया क्या क्या उद्देश्य था। असहयोग आंदोलन का क्या उद्देश्य था? स्वराज प्राप्त करना। सविनय अवज्ञा आंदोलन का क्या उद्देश्य था? पूर्ण स्वतंत्रता प्राप्त करना। तरीका क्या था? उपनिवेशी शासन के साथ असहयोग था। सविनय अवज्ञा आंदोलन कानून की उल्लंघन, मतलब कानून को नहीं मानना था इसमें। <clears throat> मुस्लिम सहयोग, असहयोग आंदोलन में मुस्लिम मजदूर वर्ग और की मतलब बड़े पैमाने पर भागीदारी थी। अंग्रेज़ों द्वारा फूट डालो राज करो की नीति, मुस्लिम लीग और हिंदू महासभा के सांप्रदायिक प्रचार के कारण मुस्लिम समुदाय की सविनय अवज्ञा आंदोलन में भागीदारी कम थी। कार्य क्षेत्र क्या था? भारत के कुछ ही हिस्सों तक सीमित था। सविनय अवज्ञा आंदोलन व्यापक भौगोलिक क्षेत्र में प्रसार हो गया था इसका और जन भागीदारी भी बढ़ गई थी। समाप्ति का क्या कारण रहा असहयोग आंदोलन की? 1922 में चौरी चौरा की घटना के कारण असहयोग आंदोलन समाप्त हो गया था और सविनय अवज्ञा आंदोलन गांधी इरविन समझौते पर हस्ताक्षर के बाद गांधी जी ने इसे वापस ले लिया था। ठीक है, अब हुआ गोलमेज सम्मेलन, पहला गोलमेज सम्मेलन, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। इस समय लॉर्ड इरविन भारत के वायसराय थे। 12 नवंबर 1930 से 19 जनवरी 1931 के बीच ये लंदन में हुआ था पहला गोलमेज सम्मेलन। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने सम्मेलन में भाग न लेने का फैसला लिया था। ठीक है, मुस्लिम लीग द्वारा आगा खां तृतीय, मौलाना मोहम्मद जिन्ना आदि को भेजा गया था। हिंदू महासभा, सिख, पारसियों के साथ कुछ भारतीय रियासतों के द्वारा भी प्रतिनिधि प्रतिनिधित्व किया गया था इसका। बी आर अंबेडकर भी गए थे, दलित वर्ग का प्रतिनिधित्व किया था इन्होंने। महिलाओं का प्रतिनिधित्व किया था बेगम जहां आरा शहनवाज ने और राधा भाई सुब्बारायन ने। ठीक है, ध्यान रखेंगे, ये भी इम्पोर्टेंट है। इस सम्मेलन का कोई बड़ा परिणाम नहीं हुआ क्योंकि कांग्रेस ने तो भाग ही नहीं लिया था इसके अंदर। 1930 में मोतीलाल और जवाहरलाल नेहरू गांधी से एक समझौते पर <coughs> चर्चा करने यरवदा जेल गए। उनकी क्या मांग थी भाई? ब्रिटेन द्वारा भारत की स्वतंत्रता की बहाली हो, रक्षा और वित्त पर नियंत्रण के साथ पूर्ण स्वतंत्र सरकार, ब्रिटेन से हट जाने के लिए एक स्वतंत्र न्यायाधिकरण। ठीक है, ये इनकी मांग थी जब ये गांधी जी से यरवदा जेल में मिलने गए थे। अब गांधी इरविन पैक्ट हुआ, दिल्ली समझौता भी बोलते हैं इसको, 1931 में। ठीक है, इस समझौते पर 5 मार्च 1931 को गांधी जी और ब्रिटिश भारत के वायसराय लॉर्ड इरविन द्वारा हस्ताक्षर किए गए थे। लंदन में दूसरे गोलमेज सम्मेलन की शुरुआत से पहले इस संधि पर हस्ताक्षर किए गए थे। इरविन द्वारा गांधी जी को दो मांगों को गांधी जी की दो मांगों को अस्वीकार कर दिया था इरविन ने। कौन कौन सी? एक तो पुलिस की ज्यादतियों की सार्वजनिक जांच हो और भगत सिंह और उनके साथियों की मौत की सज़ा को आजीवन कारावास में बदलना। ठीक है, ये मांग रखी थी गांधी जी ने उनके सामने, लेकिन इन्होंने ये दोनों ही मांग को अस्वीकार कर दिया था। ठीक है, <clears throat> गांधी जी सविनय अवज्ञा आंदोलन को निलंबित करने और अगले गोलमेज सम्मेलन में भाग लेने के लिए सहमत हो गए थे, क्योंकि पहला गोलमेज सम्मेलन तो कांग्रेस ने पार्टिसिपेट ही नहीं करा था। अब अंग्रेज़ों को भी पता था कि अगर कांग्रेस इसमें भाग नहीं ले रही है तो इसका कोई फ़ायदा नहीं है, इसलिए उन्होंने मनाने के लिए उनको गांधी जी के साथ में समझौता किया, जिसको गांधी इरविन समझौता कहा गया है ना, और उसमें क्या हुआ है ये बता दिया। लेकिन दो मांग थी गांधी जी की, इनको अस्वीकार कर दिया था उन्होंने।
बाकी जो डिमांड थी वे मान ली थी सारी। कांग्रेस का विशेष कराची अधिनियम 29 मार्च 1931 को हुआ। <clears throat> कराची अधिवेशन की अध्यक्षता <clears throat> करी थी वल्लभ भाई पटेल ने। मौलिक अधिकार और राष्ट्रीय कार्यक्रम का प्रस्ताव रखा गया था इसके अंदर। पूर्ण स्वराज के लक्ष्य को दोहराया गया था। प्रारंभिक शिक्षा की गारंटी ली गई थी। ठीक है। कांग्रेस द्वारा राष्ट्रीय आर्थिक विकास आर्थिक कार्यक्रम को पारित किया गया था। सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार का प्रस्ताव रखा गया था इसके अंदर कराची अधिवेशन में। मजदूरी से संबंधित सेवा शर्तों का उल्लेख किया गया था। गांधी इरविन समझौते का अनुमोदन। गांधी को लंदन में आयोजित होने वाले दूसरे गोलमेज सम्मेलन में आईएनसी का प्रतिनिधित्व करने के लिए नामांकित किया गया। गांधी जी ने कहा था कि गांधी मर सकता है परंतु गांधीवाद नहीं, इसी समय, ठीक है, ये वाक्य ध्यान रखेंगे। इस तरह कराची प्रस्ताव कांग्रेस की मूलभूत राजनीतिक और आर्थिक नीतियों का दस्तावेज था, जो आज़ादी के बाद भी अपने महत्व को रेखांकित कर रहा है। ओके, द्वितीय गोलमेज सम्मेलन हुआ सत्रह सितंबर 1931 से 1 दिसंबर 1931 के बीच हुआ दूसरा गोलमेज सम्मेलन। कहाँ हुआ? लंदन में। और कौन थे इस समय वायसराय भारत के? लॉर्ड वेलिंगटन। ठीक है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। इस सम्मेलन में गांधी आईएनसी के एकमात्र प्रतिनिधि थे। मदन मोहन मालवीय और रंगा स्वामी अयंगर भी सम्मिलित हुए थे। मुस्लिम लीग का प्रतिनिधित्व कर रहे थे आगा खान, जिन्ना, ठीक है, बी आर अंबेडकर, रित्ता मलाई श्रीनिवासन, सरदार संपूर्ण सिंह आदि दलित वर्ग का प्रतिनिधित्व कर रहे थे। सरोजनी नायडू महिलाओं का प्रतिनिधित्व किया था इन्होंने। अल्पसंख्यक समुदायों के लिए पृथक निर्वाचन के द्वारा भारत में अल्पसंख्यक समुदाय का प्रतिनिधित्व करने वाला एक सांप्रदायिक पंचाट प्रदान किया गया था, लेकिन गांधी जी इसके विरुद्ध थे। ठीक है, जैसे मुस्लिमों को सेपरेट इलेक्टोरेट देने का प्रस्ताव रखा गया था ना, ऐसे ही कि अब अल्पसंख्यक समुदाय को भी ऐसे ही मिले, लेकिन गांधी जी इसके पक्ष में नहीं थे। सरकार ने भारतीय मांगों को अस्वीकार कर दिया और वार्ता विफल हो गई। गोलमेज सम्मेलन में कुछ नहीं हो पाया पॉजिटिव। सांप्रदायिक निर्णय, कम्युनल अवार्ड बोलते हैं इसको, 1932 इंपॉर्टेंट है। ब्रिटिश प्रधानमंत्री रैमजे मैकडोनाल्ड ने 1932 में दलित वर्ग, मुस्लिम, यूरोपीय, सिख और एंग्लो इंडियन और भारतीय आधारित ईसाइयों के लिए पृथक सांप्रदायिक निर्वाचक मंडल की घोषणा कर दी थी। ठीक है, सबके लिए पृथक सांप्रदायिक निर्वाचक मंडल की। कांग्रेस ने तो इसे स्वीकार करने का निर्णय लिया, न निर्णय लिया ना तो इसे स्वीकार किया कांग्रेस ने और ना ही इसे अस्वीकार किया। ठीक है, लेकिन अंबेडकर इस पक्ष, इस निर्णय के पक्ष में थे, क्योंकि उनके अनुसार पृथक निर्वाचकों जैसे राजनीतिक समाधान दलित वर्गों के उत्थान के लिए काम करेंगे। ठीक है, वे सोच रहे थे कि इससे दलित वर्गों का उत्थान होगा। ठीक है, कांग्रेस पक्ष में नहीं थी ना विपक्ष में थी, लेकिन अंबेडकर इसके पक्ष में थे।
महात्मा गांधी द्वारा सांप्रदायिक निर्णय का विरोध किया गया था क्योंकि यह पुरस्कार भारतीयों को विभाजित करता था और वे आमरण अनशन पर चले गए। ठीक है, तीसरा गोलमेज सम्मेलन हुआ नवंबर 1932 से दिसंबर 1932 के मध्य। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस गांधी जी ने इसमें भाग नहीं लिया। ठीक है, केवल एक ही अधिवेशन में भाग लिया था, वो भी दूसरे में, दूसरे सम्मेलन में, सॉरी, है ना। ब्रिटेन में लेबर पार्टी द्वारा शामिल न होने का फैसला किया गया। इस सम्मेलन में 46 प्रतिनिधियों ने हिस्सा लिया। लॉर्ड वेलिंगटन भारत के वायसराय थे इस समय। इस सम्मेलन में भी बहुत कुछ हासिल नहीं हुआ। सिविल मार्शल लॉ की तरह दमनकारी शक्तियों शक्तियाँ देने वाले अध्यादेशों को जारी किया गया। सभी स्तरों पर कांग्रेस की संस्थाओं पर प्रतिबंध लगा दिया इसमें, और महिलाओं को भी कठोर दमन का सामना करना पड़ा था। प्रेस और राष्ट्रवादी साहित्य पर भी प्रतिबंध लगा दिया गया। ठीक है, अब पूना पैक्ट हुआ भाई 1932 में। पूना पैक्ट इंपॉर्टेंट है, किस किस के बीच हुआ, क्या हुआ इसके अंदर। 1932 में हुआ, बी आर अंबेडकर के द्वारा दलित वर्ग की ओर से हस्ताक्षर किए गए थे इसमें। दलित वर्ग के लिए पृथक निर्वाचन के विचार को अंबेडकर जी ने छोड़ दिया था फिर, लेकिन उनके लिए आरक्षित सीटों का को प्रांतीय विधानसभाओं में एक तक और केंद्रीय विधानमंडल में कुल सीटों का अठारह प्रतिशत तक बढ़ा दिया गया। ये काम कर दिया। सेपरेट इलेक्टो इलेक्टोरेट इलेक्टोरेट का जो विचार था वो तो छोड़ दिया था, लेकिन उसके स्थान पे सीटों को आरक्षित करने का प्रावधान कर लिया था। सांप्रदायिक पंचाट भारतीय मताधिकार समिति के अध्ययन पर आधारित था और जिसे लोथियन समिति भी कहा जाता है। मोस्ट इम्पोर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। ब्रिटिश के फूट डालो राज करो जैसी विभाजनकारी नीति के कारण गांधी जी ने अस्पृश्यता के खिलाफ एक अभियान शुरू किया। सितंबर 1932 में All India Anti Untouchability League Harijan Sevak Sangh को शुरू किया था गांधी जी ने 1932 में, और 1933 में हरिजन नाम से एक साप्ताहिक पत्रिका शुरू की, ठीक है। गोलमेज सम्मेलनों की असफलता के बाद एक बार फिर से सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू किया गया। गांधी जी को जनवरी 1932 को गिरफ्तार कर लिया गया। श्वेत पत्र व्हाइट पेपर मार्च 1933 में ये जारी हुआ। इसमें क्या हुआ, तीसरे गोलमेज सम्मेलन की समाप्ति के बाद मार्च 1933 में ब्रिटिश सरकार ने एक श्वेत पत्र जारी किया जिसमें संवैधानिक सुधार तथा एक नए संविधान के निर्माण की बात कही गई थी, ठीक है। और भारतीय नेताओं ने इसे दूसरा रोलैक्ट एक्ट कहकर इसका विरोध किया, इसका व्हाइट पेपर का। इस समिति के अध्यक्ष कौन थे? लॉर्ड लिनलिथगो। इनकी सिफारिश पर अंततः भारत सरकार अधिनियम 1935 पास हुआ, ठीक है। तो श्वेत पत्र भी ध्यान रखना है, क्या इंपॉर्टेंट बात कही गई थी, कौन इसके अध्यक्ष थे। गांधी जी ने अप्रैल उन्नीस सौ चौंतीस सविनय अवज्ञा आंदोलन वापस लेने का फैसला किया। क्यों लिया इन्होंने सविनय अवज्ञा आंदोलन वापस? गांधी और अन्य नेताओं के पास जन प्रतिक्रिया को संगठित करने का पर्याप्त समय नहीं था, एक तो जनता भी तैयार नहीं थी इसके लिए। और अक्टूबर 1934 को गांधी जी ने अपने को सक्रिय राजनीति से अलग करके हरिजन उत्थान से जोड़ दिया था, ठीक है।
इसलिए सविनय अवज्ञा आंदोलन वापस लिया। गांधी जी और हरिजनोत्थान। पूना समझौता के बाद गांधी जी की रुचि अस्पृश्यता विरोधी आंदोलन के प्रति अधिक हो गई थी। उन्होंने हरिजन सेवक संघ की स्थापना की थी, ठीक है। आठ मई 1933 को गांधी जी की अछूतों के प्रति हिंदुओं के दुर्व्यवहार पर पश्चाताप और हरिजन सेवा में लगे कार्यकर्ताओं के प्रति देश से अस्पृश्यता को जड़ से समाप्त करने के लिए उद्देश्य से जेल में शुद्धि के लिए इन्होंने इक्कीस दिन का उपवास शुरू किया था, ठीक है। ये अस्पृश्यता को जड़ से ख़त्म करना चाहते थे। <clears throat> उपवास शुरू होने की शीघ्र बाद सरकार ने गांधी जी को जेल से रिहा कर दिया और रिहाई के बाद गांधी जी ने 1933 में सविनय अवज्ञा आंदोलन फिर शुरू किया। इस आंदोलन को इसके निराशाजनक स्वरूप के कारण शीघ्र ही समाप्त घोषित कर दिया गया। एक अगस्त 1933 को गांधी जी ने व्यक्तिगत सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू किया और इस आंदोलन को इसके निराशाजनक स्वरूप के कारण फिर दोबारा फिर से ये भी शीघ्र ही समाप्त हो गया था, ठीक है। सभी व्यक्तिगत सविनय अवज्ञा आंदोलन। 1933 को विट्ठल भाई पटेल, सुभाष चंद्र बोस ने गांधी जी को राजनीतिक नेता के रूप में असफल घोषित कर दिया। अक्टूबर 1934 को गांधी जी ने अपने को सक्रिय राजनीति से अलग करके हरिजन उत्थान से जोड़ दिया था। सितंबर 1932 में गांधी जी ने हरिजन कल्याण के लिए अखिल भारतीय छुआछूत विरोधी लीग की स्थापना करी। ध्यान रखेंगे कब करी और किसने करी थी। हरिजन नामक साप्ताहिक पत्र भी प्रकाशित किया था इन्होंने। जेल में इक्कीस दिन का उपवास किया। गांधी जी ने ये कहा था, क्या कहा इन्होंने इस टाइम पे, कि या तो छुआछूत को जड़ से समाप्त करो या तो मुझे अपने बीच से हटा दो, यह मेरी अंतरात्मा की पुकार है, चेतना का निर्देश है, ठीक है। सात नवंबर 1933 को गांधी जी ने वर्धा से हरिजन यात्रा प्रारंभ की और इस यात्रा के दौरान गांधी जी ने करीब 12,500 मील की यात्रा की। समझिए तो कितने इंपॉर्टेंट पॉइंट थे इस चैप्टर के अंदर, सारे ही कंसेप्ट तो हैं ही, लेकिन factual gk भी इतनी ज़्यादा है आपकी, बार बार एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन फंसते हैं। एक दो बार ध्यान से सुनोगे तो सब याद हो जाएगा। अब शुरू हो गया है राष्ट्रीय आंदोलन, स्वतंत्रता और विभाजन की ओर, ठीक है। ये उन्नीस सौ उनतालीस से उन्नीस सौ सैंतालीस तक चला। यहाँ से शुरू हो जाएगा आपका राष्ट्रीय आंदोलन। क्या क्या आंदोलन हुए भारत की स्वतंत्रता को प्राप्त करने के लिए। चलिए, द्वितीय विश्व युद्ध नाजी जर्मनी और धुरी राष्ट्रों की फांसीवादी ताकतों के बीच लड़ा गया था, जो दूसरा द्वितीय विश्व युद्ध था। युद्ध में लड़ने के लिए ब्रिटेन को भारत के समर्थन की आवश्यकता थी, लेकिन इसके लिए कांग्रेस ने दो मांग रखी थी। कौन कौन सी? युद्ध के बाद स्वतंत्र भारत की राजनीतिक संरचना तय करने के लिए संविधान सभा का गठन किया जाए और दूसरा उत्तरदायी सरकार की स्थापना की जाए। 1936 से 1944 तक लिनलिथगो क्या थे? वायसराय थे भारत के। उन्होंने कांग्रेस की इन मांगों को अस्वीकार कर दिया, ठीक है, ये मांग उन्होंने स्वीकार नहीं करी थी।
कांग्रेस कार्य समिति का क्या प्रस्ताव था भाई? भारत को स्वयं स्वतंत्र स्वतंत्रता से वंचित कर दिया गया, इसलिए भारत लोकतांत्रिक स्वतंत्रता के लिए किए गए युद्ध का हिस्सा नहीं हो सकता है। ब्रिटेन को साम्राज्यवाद को समाप्त करना चाहिए और अपने उपनिवेशों में लोकतंत्र स्थापित करना चाहिए। ये जो कांग्रेस की कार्य समिति थी ना, इसके प्रस्ताव रखे गए थे। सरकार को भारत में लोकतंत्र के सिद्धांत को लागू करने की घोषणा करनी चाहिए, ठीक है, ये प्रस्ताव दिए गए। और सरकार की क्या प्रतिक्रिया रही इनके, इनको लेके? लिनलिथगो ने कांग्रेस के खिलाफ मुस्लिम लीग और देसी रियासतों का उपयोग करने की कोशिश की। उन्होंने घोषणा की कि सरकार का लक्ष्य वर्तमान में आक्रामकता का विरोध करना है। जब भी आवश्यकता होगी सलाह लेने के लिए सरकार द्वारा परामर्श समिति का गठन किया जाएगा। भारत सरकार अधिनियम 1935 में संशोधन के लिए कई समुदायों, देसी रियासतों के प्रतिनिधियों के साथ परामर्श करने का वादा भी किया गया था। इसके अंदर कांग्रेस की क्या प्रतिक्रिया रही हुई इसके प्रति? इसने वायसराय के वक्तव्य को पुरानी साम्राज्यवादी नीति की पुनरावृत्ति बताकर इसे रिजेक्ट कर दिया, ठीक है। इसने युद्ध का समर्थन न करने का फैसला किया। कांग्रेस ने क्या कहा कि भारत युद्ध में समर्थन नहीं करेगा ब्रिटेन का, और कांग्रेस के मंत्रियों को इस्तीफा देने के लिए कहा। कांग्रेस का नेतृत्व तत्काल साम्राज्यवादी विरोधी जनसंघर्ष के खिलाफ था। सरकार की क्या गुप्त कार्यनीति रही भाई? सरकार के खिलाफ उठने वाली किसी भी आवाज़ को दबाने और युद्ध में समर्थन हासिल करने के लिए गुप्त नीति चलाई गवर्नमेंट ने। युद्ध की घोषणा से पहले ही भारत सरकार अधिनियम 1935 में संशोधन करके आपातकालीन शक्तियों को केंद्र के लिए संरक्षित कर लिया और ये प्रांतीय विषयों में हस्तक्षेप के संबंध में तय किया गया था, ठीक है, कि सारी पावर केंद्र में आ गई, अब जो केंद्र जाता था वो कर सकता था। नागरिक अधिकारों को प्रतिबंधित करने के लिए भारत सुरक्षा अध्यादेश लागू कर दिया गया था। कांग्रेस के आंदोलनों को रोकने के लिए क्रांतिकारी आंदोलन अध्यादेश का मसौदा तैयार किया गया। सरकार युद्ध में समर्थन के लिए भारत में मित्र रियासतों से सैन्य टुकड़ियों को बुला सकती थी, समझ गए। जन आंदोलन पर बहस हुई। लिनलिथगो के बयान पर तत्काल बाद, इसके बयान के तुरंत बाद जन आंदोलन पर चर्चा प्रारंभ हुई। कांग्रेस का रामगढ़ अधिवेशन हुआ 1940 में। कांग्रेस का संकल्प, कांग्रेस के संगठनात्मक रूप से गठन होने के बाद यदि परिस्थितियां अनुकूल हो तो कांग्रेस पुनः जन आंदोलन का सहारा लेगी। वामपंथी समूह, Subhash Chandra Bose, forward bloc, CPI और सीएसपी सब चाहते थे कि कांग्रेस जन आंदोलन को तत्काल घोषित करे। नेहरू का क्या रुख था? वे सरकार के साम्राज्यवादी चरित्र को देख सकते थे, लेकिन नाजी जर्मनी की जीत में योगदान नहीं देना चाहते थे, इसलिए वे, वे कांग्रेस के बहुमत के साथ थे। <clears throat> अब आ गया भाई यहाँ पे पाकिस्तान का प्रस्ताव तेईस मार्च 1940 को, इम्पोर्टेंट है सब।
क्वेश्चन फंसते हैं यहाँ से भी। इस प्रस्ताव को सिकंदर हयात खान ने तैयार किया था। देखो, सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट ये हो गया पहला ही कि पाकिस्तान का प्रस्ताव किसने तैयार किया था। फैक्ट है एकदम, किसने? सिकंदर हयात खान ने। तेईस मार्च 1940 को फजलुल हक ने इसको पेश किया था। तैयार किसने करा, पेश किसने करा, ये सब आपको पता होना चाहिए, डेट भी पता होनी चाहिए इन सब की। मुस्लिम लीग की कार्य समिति के 25 सदस्यों की ओर से दिया गया एक बयान था, जिसका प्रारूप 22 मार्च से 24 मार्च 1940 के बीच तैयार किया गया था और इसने दो राष्ट्र के सिद्धांत को प्रस्तावित किया था और संकल्प में पाकिस्तान का नाम नहीं था। ठीक है, यहाँ पे इसे कांग्रेस द्वारा अस्वीकार कर दिया गया। जवाहरलाल नेहरू ने इसे पागलपन भरा विचार कहा पाकिस्तान के प्रस्ताव को। गांधी जी ने दो राष्ट्र सिद्धांत को अस्वीकार कर दिया। ओके, अब आया अगस्त प्रस्ताव 8 मार्च 1940 को भी। हिटलर की सफलता और बेल्जियम के पतन के बाद ब्रिटेन ने समझौतावादी दृष्टिकोण अपना लिया और वे युद्ध में भारत का समर्थन चाहते थे, इसलिए 1940 में अगस्त प्रस्ताव पारित किया गया। क्या है अगस्त प्रस्ताव में भाई? मार्च 1940 को कांग्रेस ने रामगढ़ अधिवेशन में एक प्रस्ताव पारित किया गया, जिसमें कहा गया कि केंद्र में एक अंतरिम राष्ट्रीय सरकार गठित करने पर कांग्रेस द्वितीय विश्व युद्ध में सरकार का सहयोग कर सकती है। क्या कहा इन्होंने कि सरकार का सहयोग कर सकती है कांग्रेस, लेकिन क्या करे, एक अंतरिम राष्ट्रीय सरकार का गठन किया जाए केंद्र में। प्रस्ताव के क्या मुख्य उद्देश्य थे? <clears throat> इसका मुख्य उद्देश्य भारत के लिए डोमिनियन स्टेटस की स्थापना करना था, वायसराय की कार्यकारी परिषद का विस्तार करना था, युद्ध के बाद एक संविधान सभा की स्थापना करना जिसमें मुख्य रूप से भारतीय सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक स्थितियों के आधार पर संविधान निर्माण का फैसला करेंगे, ये कहा गया। रक्षा, अल्पसंख्यक अधिकार, राज्यों के साथ संधियां, अखिल भारतीय सेवाएं सरकार के अंतर्गत निहित होंगी, परंतु इन मुद्दों पर भारतीयों के अधिकार को पूर्ण का पूर्ण ध्यान रखा जाएगा। अल्पसंख्यकों की सहमति के बिना भविष्य में कोई संविधान नहीं अपनाया जाएगा, ये भी कहा गया। कांग्रेस की क्या प्रतिक्रिया थी? कांग्रेस ने डोमिनियन स्टेटस को अब अस्वीकार कर दिया था, अब ये डोमिनियन स्टेटस नहीं चाहते थे। मुस्लिम लीग की क्या प्रतिक्रिया थी इसमें? मुस्लिम लीग ने आश्वासन का स्वागत किया, परंतु इसने दोहराया कि वे विभाजन एकमात्र समाधान था, कि ये विभाजन चाह रहे थे। मुस्लिम लीग का तो उद्देश्य अब यही था कि भैया विभाजन हो। महत्व क्या था? डोमिनियन स्टेटस का उल्लेख पहली बार स्पष्ट रूप से किया गया था इसके अंदर। यह पहली बार था जब संविधान सभा के लिए कांग्रेस की मांग को सैद्धांतिक रूप से स्वीकार किया गया और संविधान निर्माण के लिए भारतीयों के अधिकारों को मान्यता दी गई थी। ठीक है, अगस्त प्रस्ताव में परिणाम क्या हुआ इसका भाई? वायसराय कार्यकारी परिषद का विस्तार बारह सदस्यों में से आठ भारतीय सदस्यों के साथ हुआ था। राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद की स्थापना सलाहकार की भूमिका के रूप में की गई थी। रक्षा, वित्त, गृह जैसे मुद्दों के प्रभार ब्रिटिश सरकार के पास थे। ठीक है, ये इसका परिणाम था।